नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Species in news वाला सीरीज चल रहा था, पार्ट टू वीडियो है ये। बिना टाइम वेस्ट किए आगे चलते हैं। Himalayan serow, it has been spotted in Manas tiger reserve in Assam, इसलिए ये न्यूज में आया था। रिसेंटली आसाम में हिमालयन ज़ेरो स्पॉट हुआ था। देखिए, it is a sub species of mainland serow. जो मेनलैंड ज़ेरो है इसका एक सब स्पीशीज आप बोल सकते हो। इसकी एक स्पेशलिटी क्या है ना दोस्तों, ये दिखने में थोड़ा सा आपको गोट जैसा लगेगा, थोड़ा सा डोंकी, थोड़ा सा काउ, थोड़ा सा एक पिग। आप ये फोटो इधर देख सकते हो, इसमें ये सारे एनिमल्स का रिजेम्बलेंस दिखेगा। ये इसकी स्पेशलिटी है। ये हाई अल्टीट्यूड्स में आपको दिखेगा between 2000 metres and 4000 metres. And कहाँ कहाँ पे, eastern, central and western Himalayas, but not in the trans Himalayan region. Trans Himalayan region मतलब जो इंडिया तिब्बत के जो क्रॉसिंग में जो हिमालयन रीजन है, जहां की एवरेज एलिवेशन करीब 3000 मीटर से ऊपर है। ये जो ट्रांस हिमालयन रीजन में आपको हिमालयन जीरो नॉर्मली नहीं दिखता है, तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप देखिए, there are several species of serows in the world, all of them are found in Asia. Again an important statement, सारे जीरोस जो दिखता है वो मैक्सिमम आपको एशिया में ही दिखेगा। मैक्सिमम क्या है, all of them are found in Asia. However, Himalayan serow is restricted to the Himalayan region. So as the name indicates, Himalayan serow मतलब आपको ओनली वो हिमालयन रीजन में ही दिखेगा। कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, आईयूसीएन का रेड लिस्ट में वल्नरेबल है, साइट्स का अपेंडिक्स वन में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का शेड्यूल वन में है। अगला है बारासिंगा। देखिए, बारासिंगा स्टेट एनिमल है मध्य प्रदेश का, and seeing a revival in Kanha national park. देखिए, कन्हा नेशनल पार्क भी मध्य प्रदेश में है। इनके जो पॉपुलेशन डिक्लाइन हुआ था, अब गवर्नमेंट की इंटरवेंशन की वजह से इसकी जो पॉपुलेशन है इसमें थोड़ा सा रिवाइवल नजर आ रहा है। आप देखिए, इसको बारासिंगा क्यों बोलते हैं, इसकी जो एंटलेट्स है ना दोस्तों, ये एंटलेट्स बोलते हैं उसको, ये एक्चुअली बारह है इनमें, इसलिए इनको बारहसिंगा बोलते हैं। और एक चीज मैं आपको बता देता हूं, ये जो एंटलर है इसमें से एक्चुअली ब्लड वेसल्स पास करते हैं। जो नॉर्मल हॉर्न्स है ना दोस्तों, जैसे गोट का है, काउ का है, ये एक्चुअली हमारा दांत जैसा है जिसमें कैल्शियम है, तो उसको अगर आप कट करोगे उसमें से कोई ब्लड नहीं निकलेगा। पर ये जो एंटलर्स है, ये जो बारहसिंगा का एंटलर्स है, ये अगर कट करेगा ना, इसमें से ब्लड निकलेगा, ठीक है, खून बहेगा। तो ये आप ध्यान दीजिएगा, इसको आप हॉर्न से कंपेयर मत कीजिएगा, हॉर्न अलग है, ये एंटलर है, ये अलग है। अब इसको बारहसिंगा क्यों बोलते हैं, इसमें बारह एंटलर्स है। एंड इसको स्वाम्प डियर भी बोलते हैं। इसे deer species distributed in the Indian subcontinent. तो बेसिकली इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ये डिस्ट्रीब्यूटेड है, इसको स्वाम्प डियर भी कहा जाता है। And there are three species of swamp deer found in Indian subcontinent. कौन कौन सा है? एक है वेस्टर्न स्वाम्प डियर जो आपको नेपाल में दिखेगा, सतेन स्वाम्प डियर जिसको हार्ड ग्राउंड बारहसिंगा भी बोलते हैं, found in central and north India, and eastern swamp deer ये काजीरंगा जो आसाम में है, वन हॉट हॉर्न राइनोसरस के लिए फेमस है, एंड दुधवा नेशनल पार्क जो उत्तर प्रदेश में है। तो ये जगह है, ये जगह है जहां ये आपको बारहसिंगा दिखेगा, ठीक है। कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, आईयूसीएन का वल्नरेबल है, साइट्स का अपेंडिक्स वन है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का शेड्यूल वन में है। अगला है कश्मीर स्टाग, इसको हंगुल भी बोलते हैं। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो ये जम्मू एंड कश्मीर का स्टेट एनिमल है एंड आपको दचीगाम नेशनल पार्क में ही ये दिखेगा, कश्मीर स्टाग, ठीक है। अब massive decline in the population of hangul also known as Kashmir stag continues to be a big concern, ये न्यूज में आया था दोस्तों। इसकी भी जो पॉपुलेशन है ना, इसमें काफी डिक्लाइन नजर आ रहा है। अब is a sub species of Central Asian red deer endemic to Kashmir India. ये जो सेंट्रल एशियन रेड डियर है इसका एक सब स्पीशीज आप बोल सकते हो हंगुल को। अब देखिए कहाँ कहाँ दिखता है, रिवराइन फॉरेस्ट में, in the high valleys of mountains of Kashmir valley and north in Chamba district of Himachal Pradesh. तो ये इसका मेन हैबिटेट आपको दिखेगा। अगला है हिमालयन आइबेक्स, प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा गलत हो सकता है। आप देखिए फोटो, ये जो दिख रहा है ना दोस्तों, ये हॉर्न है, ये एंटलर से अलग है। मैंने आपको बोला था ना एंटलर एंड हॉर्न में डिफरेंस है। आप देखिए हिमालयन इबेक्स न्यूज में क्यों आया था? Recent study by scientist of the Zoological Survey of India has proved that Himalayan ibex is a distant species from the Siberian ibex. Siberia Russia का एक नॉर्थर्न मोस्ट पार्ट है, तो ये साइबेरियन आइबेक्स से इसका रिलेशन है, ये जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने प्रूव किया था रिसेंटली, इसलिए न्यूज में आया था। आप देखिए एज द नेम इंडिकेट्स ये आपको हिमालयन रीजन में मिलेगा, तो वैसे ये कोल्ड एरियाज में दिखता है, हाई अल्टीट्यूड्स में। कहाँ कहाँ? In arid and rocky mountains of Karakoram, Hindu Kush and Himalayas of Gilgit Baltistan, ठीक है। Males are characterized by heavy body, large horns, long base, while females have small body, small horns. तो बेसिकली कहने का मतलब है इनके जो मेल एंड फीमेल में जो डिस्टिंक्शन है ये आपको हेवी बॉडी, लार्ज हॉर्न से मिलेगा। थ्रेट्स क्या क्या है? एक तो इलीगल हंटिंग होता है, ह्यूमन डिस्टर्बेंस की वजह से इसकी हैबिटेट कम हो जाता है, हैबिटेट लॉस हो जाता है, competition for forage with domestic livestock. तो ये सब इनका, ये सब रीजन से इनका पॉपुलेशन डिक्लाइन होने का, ठीक है। कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, आईयूसीएन का लीस्ट कंसर्न है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है आईयूसीएन की तरफ से, पर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के हिसाब से ये शेड्यूल 1 में है, मतलब टॉप प्रायोरिटी में है। अगला है इंडियन बाइजन, जिसको गौर बोलते हैं। मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट की वजह से इंडियन बाइजन न्यूज में आया था। देखिए it's a native to South and South East Asia, tallest species of the wild cattle है, मतलब वाइल्ड कैटल स्पीशीज में सबसे टॉलेस्ट है ये जो इंडियन बाइजन है। Found in India and largest extant bovine. Populations in well protected areas are stable and increasing. Bovine मतलब क्या होता है दोस्तों? बोवेन मतलब रिलेटेड टू काउस, ठीक है, काउ से रिलेटेड, गाय से रिलेटेड जितने भी है ना उसको बोवेन बोलते हैं। तो आप देख ही सकते हो ये काउ से रिलेटेड है। एंड इसकी हैबिटेट देखिए, Western Ghats and their outflanking hills in southern India, basically Wayanad जो केरला में है, नागरहोली कर्नाटका, मुदुमलई तमिलनाडु एंड बंदीपुर कॉम्प्लेक्स, ये सब जगह में सबसे ज्यादा आपको इंडियन बाइजन मिलेगा। एंड कंजर्वेशन स्टेटस में आईयूसीएन का रेड लिस्ट में वल्नरेबल है, हमारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल 1 में है। अगला है ब्लैक बक। देखिए ब्लैक बक के बारे में आप सबको पता होगा क्योंकि सलमान खान की वजह से ही सबसे ज्यादा फेमस हो गया था। Odisha black buck population has doubled in last 6 years, ये न्यूज में आया था। ओडिशा का जो ब्लैक बक पॉपुलेशन डबल हुआ है लास्ट 6 इयर्स में।
Indian antelope is an antelope native to India and Nepal. It inhabits grassy plains, lightly forested areas with perennial water sources. देखिए आपको ये मैक्सिमम ग्रासलैंड्स एरिया में मिलेगा जहां वाटर सोर्सेस है, राइट। एंड कहां कहां पे? Rajasthan, Gujarat, Madhya Pradesh, Tamil Nadu, Odisha and other areas throughout the peninsular India. तो बेसिकली ये आप ध्यान दीजिएगा, ये पेनिनसुलर इंडिया में मैक्सिमम आपको दिखेगा। And it is considered to be the fastest animal in the world next to cheetah. ठीक है, चीता के बाद फास्टेस्ट एनिमल है हमारा ब्लैक बक या Indian antelope. It has been declared as the state animal of Punjab, Haryana and Andhra Pradesh. Very important. Punjab, Haryana and Andhra Pradesh का स्टेट एनिमल है। कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, आईयूसीएन रेड लिस्ट में लीस्ट कंसर्न है, साइट्स का अपेंडिक्स 3 में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल 1 में है, ध्यान दीजिएगा। Pygmy hogs, few captive bred pygmy hogs, the world's rarest and smallest wild pigs, were released in Manas National Park of Western Assam. इसलिए न्यूज में आया था, कुछ पिग्मी हॉग्स को कैप्चर किया था, उनको एक एरिया में पाला गया, इसके बाद ये जब थोड़ा सा बड़ा हो गया इसको छोड़ दिया गया मानस नेशनल पार्क में recently under the pygmy hog conservation programme. ये भी आप ध्यान दीजिएगा। तो pygmy hog is a native to alluvial grasslands in the foothills of Himalayas. तो बेसिकली फुट हिल्स ऑफ हिमालय से रिलेट करते हैं। एलिवेशन अप टू 300 मीटर में सबसे ज्यादा पिग्मी हॉग आपको मिलेगा। Today the only known population lives in Assam and possibly southern Bhutan. Very important statement, Assam में है नॉन पॉपुलेशन एंड सदर्न भूटान में है। कंजर्वेशन स्टेटस आईयूसीएन रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल 1 में है। अगला है pangolin. The Odisha forest government has stressed the need for stricter monitoring of social media platforms to check pangolin poaching and trading. देखिए मैं तो बताऊंगा दोस्तों, सबसे ज्यादा पोचिंग होता है ये पैंगोलिन का। ये पैंगोलिन के जो स्केल्स है ना, ये ट्रेड करते हैं लोग। They are scaly ant eater mammals, ये चींटियों को खाते हैं and have large protective keratin scales. ये आप ध्यान दीजिएगा, इनकी जो स्केल्स है ना ये केराटिन रिच है। Scales covering their skin, they are only known mammals with this feature, only known mammals with this feature ये पैंगोलिन है। अब 8 स्पीशीज है पैंगोलिन का, इसमें जो Indian pangolin and Chinese pangolin जो है आपको इंडिया में मिलेगा, ठीक है। तो इंडिया में केवल इंडियन पंगोलिन नहीं, चाइनीज पंगोलिन भी दिखता है। It is widely distributed in India except the arid region, high Himalayas and north east. इन दो तीन जगहों को छोड़ के बेसिकली जितने एरिड रीजन है, हाई हिमालयास है एंड नॉर्थ ईस्ट रीजन, इनको छोड़ के बाकी सब जगह में आपको पैंगोलिन दिखेगा। And it can be found at an elevation of 2500 metre also. And Bangladesh, Pakistan, Nepal, Sri Lanka में भी आपको पंगोलिन मिलेगा। चाइनीज पंगोलिन की बात किया जाए तो it is found in Himalayan foothills in eastern Nepal, Bhutan, northern India, north east Bangladesh and through southern China. Clear है दोस्तों? अब Indian pangolin is a large anteater covered by 11 to 13 rows of scale on the back. देखिए अब ये Indian pangolin and Chinese pangolin का डिफरेंस क्या है? इंडियन पंगोलिन में आपको 11 टू 13 रोज ऑफ स्केल्स मिलेगा। इधर से आप काउंट करेगा ना तो आपको 11 टू 13 रोज मिलेगा। ये terminal scale is also present on the lower side of the tail of Indian pangolin. इनके जो टेल है ना, इसके लोअर साइड में भी एक टर्मिनल स्केल आपको मिलेगा, बेसिकली स्केल्स मिलेगा, which is absent in Chinese pangolin. तो चाइनीज पंगोलिन का जो टेल एरिया में लोअर साइड है उधर स्केल्स नहीं है। तो ये डिफरेंशिएशन है Indian pangolin and Chinese pangolin का। अब कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, आईयूसीएन रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड है, इंडियन पंगोलिन की बात कर रहा हूँ। चाइनीज पंगोलिन क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, ठीक है, मतलब इंडियन पंगोलिन से ज्यादा प्रॉब्लम चाइनीज पंगोलिन से है। साइट्स का अपेंडिक्स 1 में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का शेड्यूल 1 में है। थ्रेट्स क्या क्या है? ट्रैफिकिंग है एक तो, ट्रेडिंग करते हैं इसका, hunting and poaching for local consumptive use. देखिए ऐसा सुना था चाइनीज एरिया में इसको खाते हैं, इसलिए ये भी एक प्रॉब्लम है। एंड हेवी डिफॉरेस्टेशन की वजह से भी इनकी जो पॉपुलेशन है ये डिक्लाइन होता है। अगला है koala. Koala is an arboreal. Arboreal मतलब ट्रीज में, लीव्स इन ट्रीज, जो पेड़ में मैक्सिमम टाइम बिताते हैं इसको आर्बोरियल बोलते हैं। Marsupial, they are endemic to Australia. Marsupial मतलब एक क्लास ऑफ मैमल्स है जो ऑस्ट्रेलेशिया, अमेरिका में एंडेमिक है। तो बेसिकली कोआला एक मार्सुपियल है, they are endemic to Australia, मैंने बता दिया, ठीक है। Due to the low nutrient levels of eucalyptus leaves they feed on, तो ये सबसे ज्यादा खाता है यूकैलिप्टस लीव्स। अब ये यूकैलिप्टस लीव्स क्या है दोस्तों? यूकैलिप्टस एक टाइप का पेड़ है जिसको पेपर पल्प बनाने के लिए यूज करते हैं। पेपर बनाने के लिए जो पल्प बनता है ना, पेड़ों से बनता है, तो सबसे ज्यादा यूकैलिप्टस ट्रीज यूज करते हैं, ये मैंने देखा है। And koala can sleep up to 18 hours each day. ये बहुत लेजी एनिमल है, एक दिन में 18 घंटे ये सोते हैं। अब थ्रेट्स क्या क्या है? एक तो हैबिटेट डिस्ट्रक्शन है, climate change, severe weather, droughts, extreme temperature etcetera की वजह से इसकी पॉपुलेशन डाउन हो जाता है। कंजर्वेशन स्टेटस देखा जाएगा तो आईयूसीएन रेड लिस्ट में वल्नरेबल में है। यह है कोला, आप देख सकते हो ये पेड़ में चढ़ते हुए। अगला है red panda. According to TRAFFIC, TRAFFIC क्या है? ट्रैफिक एक कंजर्वेशन प्रोग्राम है, बेसिकली एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। अब इनके हिसाब से there has been a considerable reduction in poaching of red panda. Red panda का पोचिंग में, एक्चुअली रेड पांडा का भी काफी पोचिंग होता था, पोचिंग में काफी रिडक्शन हुआ था करके न्यूज आया था। Red panda is a mammal native to eastern Himalayas and south western China. ठीक है, चाइना में तो बहुत स्पेशल है, आपने कुंग फू पांडा वगैरह देखा होगा, ये थोड़ा सा अलग दिखता है, रेड पांडा अलग है। रेड पांडा का कलर आप देखिए और जो कुंग फू पांडा में दिख-, दिखाता है पांडा उसका कलर थोड़ा अलग है। अब देखिए ये ईस्टर्न हिमालयाज में, साउथ वेस्टर्न चाइना में मिलेगा। 5000 6000 red pandas are estimated to be present in 4 Indian states. देखिए इंडिया में कहां कहां पे मिलेगा आपको? Arunachal Pradesh, Meghalaya, Sikkim, West Bengal, basically eastern side में है। It's a wild population continues to decline due to habitat loss. देखिए इसके भी पॉपुलेशन में काफी डिक्लाइन देखने को मिला है, फ्रेगमेंटेशन, पोचिंग, इनब्रीडिंग, डिस्प्रेशन, डिप्रेशन, ये सब की वजह से। एंड कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, आईयूसीएन रेड लिस्ट का एंडेंजर्ड में आता है, साइट्स का अपेंडिक्स 1 में आता है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट का शेड्यूल 1 में आता है।
अब दोस्तों ये जो फ्रैगमेंटेशन, पोचिंग, इनब्रीडिंग डिप्रेशन, ये सब क्या होता है मैं आपको बताता हूं। फ्रैगमेंटेशन को ecology में हैबिटेट फ्रैगमेंटेशन भी बोलते हैं। देखिए मान लीजिए एक बहुत बड़ा सा एक हैबिटेट है, उसमें अब रेड पांडा का एग्जाम्पल ले लेते हैं, काफी सारे रेड पांडास इस तरह है। अब कुछ भी रीजंस की वजह से, हो सकता है डिफॉरेस्टेशन फॉरेस्टेशन की वजह से या क्लाइमेट चेंज की वजह से, कुछ भी रीजंस की वजह से इनकी जो हैबिटेट कभी-कभी फ्रैगमेंट हो जाता है। फ्रैगमेंट मतलब अलग-अलग। अब कुछ रेड पांडास जो है इधर कन्फाइन हो जाएगा, कुछ जो है काफी दूर इधर कन्फाइन हो जाएगा। तो पहले एक साथ रहते थे तब इनका सर्वाइवल का चांस भी अच्छा था, पर हैबिटेट फ्रैगमेंट होने से, अलग-अलग होने से इनका सर्वाइवल का चांस जो है कम हो जाता है। इसी को हैबिटेट फ्रैगमेंटेशन बोलते हैं। हैबिटेट जब फ्रैगमेंट हो जाता है, ठीक है, तो इसी वजह से इनका पॉपुलेशन डिक्लाइन हो रहा है, ये बोला जा रहा है। पोचिंग तो आपको पता है, जो इलीगल ट्रेडिंग होता है। इनब्रीडिंग डिप्रेशन क्या होता है, देखिए ब्रीड करने के बाद जो बच्चा पैदा हो जाता है, जो ऑफ स्प्रिंग पैदा हो जाता है, ये कभी-कभी बायोलॉजिकली फिट नहीं रहता है, सर्वाइव नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से वो मर जाता है। इसी को इनब्रीडिंग डिप्रेशन बोलते हैं। कहीं-कहीं बायोलॉजी में ये भी बोला जाता है कि रेड पांडा जैसे एनिमल्स जो है, केवल रेड पांडा से नहीं, इससे रिलेटेड और भी दूसरे जो एनिमल्स इसके साथ ब्रीड करते हैं, जिसकी वजह से जो ऑफ स्प्रिंग पैदा हो जाता है वो बायोलॉजिकली फिट नहीं रहते हैं। तो ये भी प्रॉब्लम है इनके साथ, इनब्रीडिंग डिप्रेशन। कंजर्वेशन स्टेटस देखा जाएगा तो आईयूसीएन का रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड है, साइट्स का अपेंडिक्स 1 में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल 1 में है। अगला है मलयन जायंट स्क्वायरल। देखिए ये न्यूज में इसलिए आया था, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने they has projected the numbers of the Malayan giant squirrel could decline by 90%. 2050 तक इनकी जो पॉपुलेशन है 90% डिक्लाइन हो सकता है, ये जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने प्रोजेक्ट किया है, इसलिए न्यूज में आया था। It is one of the world's largest squirrel species. ये नॉर्मल स्क्वायरल जो हमारा देश में दिखता है ऐसा नहीं, इससे काफी बड़ा होता है, ठीक है, इतना बड़ा रहता है। अब इसको ब्लैक जायंट स्क्वायरल भी बोलते हैं। इट इज डिस्ट्रीब्यूटेड अक्रॉस, देखिए एशियन कंट्रीज में मिलेगा आपको और maximum south east Asian countries में। देखिए Bangladesh, north east India, Nepal, Bhutan, फिर China, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Cambodia, Vietnam and Indonesia जैसे कंट्रीज में मलयन जायंट स्क्वायरल का हैबिटेट है। अब it is a forest health indicator species. अब ये क्या है, देखिए कई सारे एनिमल्स ऐसा है दुनिया में जो हेल्थ इंडिकेटर है, मतलब इनका प्रेजेंस रहने से हमें यह पता चलेगा फॉरेस्ट का जो वो एरिया है वो हेल्थली मेंटेन्ड है, दूसरे एनिमल्स को भी सर्वाइव करना लायक है, ठीक है। और भी एग्जाम्पल्स मैं आपको आगे बताता रहूंगा। इसकी कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, आईयूसीएन का नियर थ्रेटेंड में है, साइट्स का अपेंडिक्स 2 में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का शेड्यूल 1 में है। आगे देखते हैं गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन। देखिए गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन हमारा नेशनल एक्वाटिक एनिमल है and it is the official animal of the Indian city of Guwahati. Assam का कैपिटल गुवाहाटी का ऑफिशियल एनिमल भी है, ये भी आप ध्यान दीजिएगा। आप देखिए this is also a हेल्थ इंडिकेटर, इसका मतलब क्या है? देखिए ये फ्रेश वाटर में पाया जाता है। अब फ्रेश वाटर अगर कंटेमिनेट हो जाता है या पोल्यूट हो जाता है, वो उधर से माइग्रेट करते हैं, इसलिए इसको भी एक हेल्थ इंडिकेटर बोला जाता है। ठीक है, ये ओनली फ्रेश वाटर में ही सर्वाइव कर पाता है। डिस्ट्रीब्यूशन देखिए, इंडिया में आसाम, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार, झारखंड एंड वेस्ट बंगाल में मिलेगा आपको। अब देखिए इसको पॉपुलरली सुसु रेफर करते हैं, क्योंकि ये जब ब्रीथ करते हैं या रेस्पिरेशन करते हैं, इसके एक आवाज निकलते है इसके शरीर से, सुसु करके, इसलिए इसको कभी-कभी सुसु करके भी पुकारते हैं। अब इनके थ्रेट्स क्या क्या है? बाई कैच, पोल्यूशन, डैम्स। देखिए डैम्स कंस्ट्रक्शन होने से काफी सारे हैबिटेट थ्रेट में है। दूसरा है पोल्यूशन। पोल्यूशन तो मैंने आपको बता दिया। अब ये बाई कैच क्या होता है, देखिए ध्यान दीजिएगा। देखिए नॉर्मल जो पकड़ते हैं ना मच्छियों को, ये होता है catching of fishes. By catch क्या होता है? गलती से जो नेट्स में, जो दूसरे मच्छियों को पकड़ने के लिए नेट्स बिछाते हैं, फिशिंग नेट्स बिछाते हैं, उसमें कभी-कभी ये फंस जाता है, जिसकी वजह से ये मर जाता है। वैसे इसको नॉर्मली पकड़ते नहीं है खाने के लिए वगैरह, पर बाई कैच हो जाता है इसका, गलती से हो जाता है, इसको बाई कैच बोलते हैं। अब देखिए it is also among the 4 fresh water dolphins in the world. दुनिया में 4 तरह का फ्रेश वाटर डॉल्फिन्स है। कौन कौन सा? देखिए एक तो हमारा गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन हो गया। अब बाईजी, ये भी लाइकली एक्सटिंक्ट है, जो चाइना के यांगजे रिवर में मिलेगा, and Bhutan in the Indus river of Pakistan, ठीक है, and Boto in the Amazon river. अब ध्यान दीजिएगा कौन कौन सा है, एक तो यांगजे रिवर में मिलेगा आपको बाईजी करके, फिर इंडस रिवर ऑफ पाकिस्तान में भी है फ्रेश वाटर डॉल्फिन, फिर अमेज़न रिवर में बोटो, ठीक है, इसको लैटिन, लैटिन अमेरिका में अमेज़न रिवर जो है उधर भी मिलेगा, राइट। फूड हैबिट्स क्या क्या है? They have a preference for deep waters where prey availability is high. जहां सबसे ज्यादा उनको खाने को मिलता है ना, उधर ही ये सबसे ज्यादा मिलेगा। They mainly feed on fish and invertebrates using echolocation to detect their prey. अब ये एकोलोकेशन क्या होता है आपको पता ही होगा, मतलब ये एक साउंड प्रोड्यूस करेगा, वो जैसे वो वापस टकरा के वापस आएगा ना, तो इसी से जैसे बैट्स करते हैं, तो एकोलोकेशन से भी ये प्रे करते हैं। इसकी कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, आईयूसीएन का एंडेंजर्ड, साइट्स का अपेंडिक्स 1, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का शेड्यूल 1। और एक इंपॉर्टेंट चीज बताना भूल गया कि ये जो गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन है ना दोस्तों, ये ब्लाइंड है, इसलिए मैंने बोला ये एकोलोकेशन यूज करते हैं खाने के लिए, बेसिकली शिकार करने के लिए, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा, this is a blind river dolphin. अगला है इरावाडी डॉल्फिन्स। ये न्यूज में क्यों आया था? Pollution from plastics increases the vulnerability of already endangered species such as Gangetic and Irrawaddy dolphins. देखिए प्लास्टिक पोल्यूशन की वजह से हमारा गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन के ऊपर ऑलरेडी थ्रेट है एंड ये इरावाडी डॉल्फिन्स भी अभी थ्रेट में है। अब ये नाम कहां से आया इरावाडी? देखिए इरावाडी म्यांमार में एक रिवर है, इधर ये डॉल्फिन्स सबसे ज्यादा दिखता है, इसलिए नाम आया है। ये इरावाडी रिवर को अय्यारवाडी रिवर भी बोलते हैं। अब देखिए normally coastal areas in south and south east Asia में 3 रिवर्स में ये दिखता है। एक तो अय्यरवाडी म्यांमार में, महाकम इंडोनेशियन बोर्नियो में and Mekong river. Mekong river तो बहुत फेमस है। अब ये इंडोनेशियन बोर्नियो क्या है? देखिए आपको पता है इंडोनेशिया एक बहुत बड़ा कंट्री है जिसमें कई सारे आइलैंड्स हैं। अब इंडोनेशिया एक पार्ट जो है बोर्नियो में भी है। अब ये बोर्नियो जो आइलैंड है इसमें 3 कंट्रीज है, आपको शायद पता होगा। इधर एक छोटा सा कंट्री आता है, वो है शायद ब्रूने है ना, ब्रूने। और एक आता है मलेशिया का एक आइलैंड का पार्ट भी इसी में है, ठीक है, मलेशिया एंड इंडोनेशिया। तो ये तीन कंट्रीज ये बोर्नियो आइलैंड में आपको मिलेगा। तो ये बोर्नियो में, इंडोनेशिया का जो बोर्नियो पार्ट है उधर भी महाकम रिवर है, इधर इरावाडी डॉल्फिन्स का प्रेजेंस है। अब मेकोंग रिवर में 180 माइल स्ट्रेच में इरावाडी डॉल्फिन है बिटवीन कंबोडिया एंड लाओ पीडीआर। अब मेकोंग रिवर कई सारे कंट्रीज से फ्लो करती है, ये मैंने आपको कई बार बताया है। कंजर्वेशन स्टेटस देखिए, आईयूसीएन का एंडेंजर्ड, साइट्स का अपेंडिक्स 1, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का शेड्यूल 1। तो दोस्तों फाइनली इस वीडियो को मैं फिनिश करता हूं। एक बार मेकोंग रिवर का कोर्स बता देता हूं। मेकोंग रिवर का ओरिजिन जो है टिबेटन प्लेट्यू में है, तिब्बत चाइना का पार्ट है। तो चाइना से होते हुए Myanmar, Laos, Thailand, Cambodia and Vietnam से फ्लो करके फाइनली ये मेकोंग डेल्टा में आके मिलते हैं। ये मेकोंग डेल्टा आप साउथ चाइना सी का एक पार्ट बोल सकते हो। ये एशिया का सिक्स्थ लॉन्गेस्ट रिवर है एंड दुनिया का ट्वेल्थ लॉन्गेस्ट रिवर है। तो दैट्स इट दोस्तों, आई होप आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। आप लोगों की वैल्यूएबल सजेशंस, कमेंट्स आप मुझे जरूर बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स के थ्रू। इसका पार्ट 3 मैं शॉर्टली लेके आऊंगा, पार्ट 4 भी रहेगा। 4 वीडियोस में ये पूरा स्पीशीज इन न्यूज में खत्म कर लूंगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.